Hello friends, welcome to Mining Mirror and welcome to another informative video. अगर आप मेरे चैनल में नया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर करिएगा। In this video we are going to discuss about bipartite and tripartite committees. तो bipartite और tripartite कमिटीज़ के बारे में जानने से पहले थोड़ा सा खाली चीज़ को रिमाइंड कर लेते हैं कि अपना इंडिया में जितना भी माइंस है उसका safety को मॉनिटर कौन करता है। एक सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से है, वो है DGMS, ministry of labour and employment के अंडर है। और एक है कोई भी माइंस का हो उसका या कोई भी कंपनी हो उसका खुद का रहता है, वो है internal safety organisations of the mining companies. ये दो है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से और एक है खुद का है। ये दो है जो मेजरली अपना safety को, माइंस का safety को मॉनिटर करता है। अब चलते हैं bipartite और tripartite के बारे में जानते हैं। बाई क्या होता है और ट्राई क्या होता है। बाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन। कोई भी कमेटी में या कोई भी मीटिंग में या safety meeting में जहाँ पे दो पार्टी बैठ के डिस्कशन करता है उसको बोलते हैं bipartite committee. और जो कमेटी में तीन पार्टी मिलकर बैठ के डिस्कशन करते हैं safety के बारे में उसको बोलते हैं tripartite कमिटीज़। तो पहले थोड़ा सा जानते हैं bipartite के बारे में। तो कोई भी माइंस हो या कोई भी कंपनीज हो उसका मेनली स्टेक होल्डर्स कौन होता है? स्टेक होल्डर्स वही है जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कोई भी कंपनी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व है, उसको बोलते हैं स्टेक होल्डर्स। अगर हम लोग माइंस के बारे में सोचेंगे तो माइंस का स्टेक होल्डर्स कौन कौन होता है? एक है माइंस का मैनेजमेंट और एक है वर्कर्स। तो अगर माइंस का safety तो सबका होता है, एक जन का तो नहीं होता है। अगर उस safety के बारे में mines management और worker या worker का जो रिप्रेजेंटेटिव्स बैठ के कहीं भी डिस्कशन करते हैं safety के बारे में उसको बोलते हैं bipartite committee. अब बोलते हैं tripartite क्या है, जिसमें तीन पार्टी बैठेगा, मतलब mines management, वर्कर्स और वर्कर्स यूनियन का जो रिप्रेजेंटेटिव्स और सेंट्रल गवर्नमेंट। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को यहाँ पर रिप्रेजेंटेट कौन करता है? वो करता है dgms। तो यहाँ पे तीन पार्टी हो गया, dgms, mines management और माइंस वर्कर्स और रिप्रेजेंटेटिव्स। तो तीन पार्टी यहाँ बैठ के माइंस का safety और हेल्दीनेस के बारे में बात करता है, उसको बोलते हैं tripartite मीटिंग्स। ये tripartite मीटिंग्स मेनली एक साल में दो बार होता है। तो इसमें क्या है कि माइंस का जो safety अनसेफ चीज़, ये सारा चीज़ डिस्कशन होने के बाद बहुत सारा चीज़ निकल के आता है। मतलब क्या सेफ करना है, क्या अनसेफ हो रहा है, अगर कहीं अनसेफ हो रहा है तो उसको सेफली कैसे हैंडल किया जाए, या कहीं अगर कुछ माइंस में कुछ एक्सीडेंट हुआ तो वो एक्सीडेंट किस लिए हुआ, वो सारा चीज़ के ऊपर डिस्कशन होता है। ये एक ब्रेनस्टॉर्मिंग और कुछ कुछ नया आइडिया भी निकल के आता है, बहुत सारा चीज़ इसमें निकल के आता है जो dgms उसको बाद में बायलॉज भी निकालता है या कोई भी माइंस में इम्प्लीमेंट करने के लिए उसका वो रूल्स निकालता है। तो ये हो गया ओवरऑल एक bipartite tripartite कमिटीज़ के बारे में।
अब चलते हैं कि safety तो खाली bipartite tripartite से नहीं चलेगा, अपना माइंस का लेवल में भी हम लोग कुछ कुछ safety का छोटा छोटा कमेटी बना के रखे हैं, वो हम लोग को पता है, आज पर रूल हम लोग को पता है 1955 जो माइंस रूल्स है। पहला चीज़ है safety committee at mines level. एक safety committee हम लोग है जो हम लोग पिट safety committee बोलते हैं, उसको हम लोग हर महीना उसको बैठते हैं सबको ही उसमें डिस्कशन करते हैं। तो वो मेनली किस लेवल में होता है? माइंस लेवल में होता है। उसमें कौन कौन रहता है? Mines management भी रहता है और वर्कर्स भी रहते हैं या रिप्रेजेंटेटिव्स रहता है। तो वो एक bipartite committee है। 1955 का जो माइंस रूल्स है उसका रूल नंबर 29T में आता है safety committee. ओके, अब चलते हैं और क्या है माइंस में, workmen's inspector, rule number 29Q 1955 the mines rules में। तो workmen inspector तो हम लोग को पता है ये कि workmen inspector कौन होता है, किस लिए सिलेक्ट किया जाता है। वो मेनली तीन डिपार्टमेंट कवर कर रहे हैं, जैसे माइनिंग, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल डिसिप्लिन से हम लोग उसको नॉमिनेट करते हैं workmen inspector को। तो वो dgms के साथ सारा जो कंप्लायंसेस होता है, जो स्टेटस ऑफ कंप्लायंस है, वो रिकमेंडेशन जो वो सारा चीज़ फॉरवर्ड होता है और वो dgms के साथ डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में रहते हैं। थर्ड में क्या है, area level bipartite and tripartite safety committees, वो तो ठीक है हम लोग डिस्कशन किए उसके बारे में। अब चलते हैं सबसे ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो है national conferences on safety in mines. तो नेशनल कॉन्फ्रेंसेस क्या है, ये भी एक tripartite committee है। इसमें खाली dgms, mines management और वर्कर्स रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं आता है, उसमें जो गवर्नमेंट का एजुकेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो लोग भी इसमें इन्वॉल्व होता है और ये बहुत बड़ा मायने में होता है। और इसमें सारा चीज़ जो रिसर्च है, जो नया चीज़ कुछ कोई इन्वेंट किया या कोई दूसरा जो कंट्रीज है वो कुछ फॉलो कर रहा है, जो हम लोग फॉलो करेंगे तो भी हम लोग को उसमें एडवांटेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उस चीज़ पे डिस्कशन होता है। अगर कोई माइंस में कुछ एक्सीडेंट हुआ तो वो एक्सीडेंट को अवॉइड करने के लिए नेक्स्ट को ऐसा रिपीट ना हो उसके बारे में बात करने के लिए भी ये जो फोरम है ना बहुत बड़ा फोरम है, ये नेशनल कॉन्फ्रेंसेस है। ये अभी तक हम लोग 12 सच कॉन्फ्रेंसेस हो चुका है और हर कॉन्फ्रेंसेस में कुछ ना कुछ रिजल्ट निकलता है। ये बहुत फ्रूटफुल होता है, बहुत सारा चीज़ उसमें निकल के आता है। तो उसमें सबको इंस्ट्रक्ट करता है dgms के इस चीज़ को आप इम्प्लीमेंट करिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करेंगे अभी का जो आ रहा है फैटिग मॉनिटरिंग सिस्टम, डिजिटलाइजेशन, अभी तो एक डिजिटल चिप का भी आ गया कि आपका जो I card है उसमें एक चिप लगा रहेगा, उसमें आपका जो मेडिकल रिपोर्ट्स है, जो आपका एड्रेसेस हो गया, पर्सनल इन्फॉर्मेशंस, मेडिकल इन्फॉर्मेशंस, जो आपका प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन, सारा चीज़ उसमें लिंक रहता है, इवन आपका आधार कार्ड भी। तो वो एक ये कहना, ये सब कॉन्फ्रेंसेस में बहुत सारा नया नया चीज़ सब इम्प्लीमेंट होता है। तो ये एक बड़ा सब्जेक्ट है। और नेशनल कॉन्फ्रेंसेस 12 नेशनल कॉन्फ्रेंसेस है, 1 से लेकर 12 तक अगर हम लोग डिस्कशन करेंगे तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग को पता चलेगा कि कितना कितना चीज़ ये सब धीरे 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 हम लोग इवॉल्व हो रहे हैं। तो उसके बारे में हम एक एक्स्ट्रा वीडियो बनाएंगे क्योंकि वो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो जो मेन मेन पॉइंट्स आता है, जो मेनली जो ऐसे जानने के लिए तो सब कुछ जानना चाहिए, लेकिन अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे तो जो मेन मेन पॉइंट है उसी को लेके हम एक वीडियो बना के लाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, like and share with your friends, and see you in the next video. Thank you.